Hello dear students, welcome again. Students, आज की वीडियो में अपन Letter To Editor सीखने वाले हैं। हालांकि स्टूडेंट्स Letter Writing वाला चैप्टर अपन ने काफ़ी टाइम पहले कंप्लीट कर लिया था और अब तक अपन ने सत्रह Letters कंप्लीट कर लिए हैं और उनकी वीडियोस मैं आपको फॉरवर्ड कर चुका हूं। उम्मीद करता हूं कि आपने उन सभी सत्रह Letters को वॉच करके अपनी इंग्लिश की नोटबुक के अंदर नोट कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक उन सत्रह Letters को वॉच नहीं किया है तो वो सारे Letters मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नेम है Sajid Sir Badet वहाँ पे अवेलेबल है। उन वीडियोस को आप वहाँ से वॉच करें और अपनी कॉपी के अंदर नोट करें। उसके बाद स्टूडेंट आज की वीडियो की चर्चा करते हैं। तो स्टूडेंट आज की जो वीडियो है, जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इसमें अपन ए Letter To Editor सीखने वाले हैं एक खास टॉपिक पे जो एग्ज़ाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और वह खास टॉपिक स्टूडेंट क्या हो सकता है और वो आप सबको यानी कि पता है कि इस समय कौन सा ऐसा खास टॉपिक है जो एग्ज़ाम की दृष्टि से यानी सबसे ज़्यादा यानी इम्पोर्टेंट है। ये लेटेस्ट इश्यू पर आधारित लेटर है स्टूडेंट। तो आप सबको पता है कि ये जो टाइम है वो कोरोना का चल रहा है, काफ़ी समय से अपन यानी कि बंद है, सब कुछ जो एक्टिविटीज़ है यानी कि वो बंद है। तो इस Coronavirus पे क्या पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स, लेटर पूछा जा सकता है। Coronavirus ये जो टॉपिक है एग्ज़ाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स आपको बता दूं, एग्ज़ाम के अंदर Coronavirus से रिलेटेड कोई एक क्वेश्चन ही पूछा जाएगा। अब वो क्वेश्चन कौन से टॉपिक पे पूछा जाए ये यानी कि ये पेपर बनाने वाले पे यानी कि डिपेंड करता है कि वो कौन सा यानी कि क्वेश्चन दे। तो कौन कौन से टॉपिक पे Coronavirus से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं स्टूडेंट। तो लेटर तो यानी कि पूछा ही जा सकता है जो आज की वीडियो में अपन करने वाले हैं। आर्टिकल भी पूछा जा सकता है Coronavirus से रिलेटेड, स्पीच भी पूछा जा सकता है, रिपोर्ट भी पूछी जा सकती है और Poster Design भी पूछा जा सकता है। लेकिन स्टूडेंट्स आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, Coronavirus से रिलेटेड इन सभी वीडियोस को मैं आपको फॉरवर्ड कर चुका हूं। अगर आपने इन Letters इन वीडियोस को वॉच नहीं किया है अभी तक तो वो सारे वीडियोस जो Coronavirus से रिलेटेड है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप उन वीडियोस को वॉच कर सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद आज की जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट आज की वीडियो में अपन जो लेटर सीख रहे हैं पहले उसका क्वेश्चन पढ़ते हैं और बाद में स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, राइट ए लेटर, एक पत्र लिखिए, किसको, to the editor of a newspaper, कि एक न्यूज़पेपर के editor को पत्र लिखिए। अबाउट किसके बारे में, the recklessness, लापरवाही के बारे में, ऑफ पीपल, लोगों की लापरवाही के बारे में, ड्यूरिंग लॉकडाउन पीरियड, और वो भी किसके दौरान, लॉकडाउन पीरियड के दौरान, फॉर Coronavirus, यानी Coronavirus के लिए जो लॉकडाउन लगाया गया है उसके दौरान लोगों की जो लापरवाही है उसके बारे में आपको Letter To Editor लिखना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो जैसे कि मैं आपको पहले फॉर्मेट में समझा चुका हूँ, आपको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप कोई भी लेटर लिखते हो सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस लिखते हो।
उसके बाद राइटिंग डेट और उसके बाद रिसीवर्स एड्रेस। तो सबसे पहले इसमें कोई एड्रेस वगैरह नहीं दे रखा है, तो हमने अपने हिसाब से लिख दिया सेंडर्स एड्रेस, लेटर लिखने वाले का एड्रेस। तो सबसे पहले देखिए मैंने क्या लिखा है, H sixty two. H sixty two के बाद स्टूडेंट्स आप कोमा ज़रूर लगा दीजिए, यहाँ मैं लगा नहीं पाया, टाइप नहीं हो पाया शायद। तो H sixty two, house number sixty two, और ये कहाँ पे है, गांधीनगर में। और गांधीनगर कहाँ है, बाडेट में, और बाडेट कहाँ है, झुंझुनू में। तो ये सबसे पहले ये एक एड्रेस लिख दिया। उसके बाद आप लेटर लिखे जाने की तारीख लिख दीजिए। लेटर जिस तारीख को आप लिख रहे हो, जैसे चौदह नवंबर 2020 को ये लेटर लिखा जा रहा है, तो ये तारीख डाल दी। उसके बाद आप एक लाइन छोड़ दीजिए और लाइन छोड़ने के बाद जो रिसीवर है, जो प्राप्त करता है, उसका एड्रेस लिख दीजिए। तो किसको लिख रहे हैं अपन, एडिटर को। तो द एडिटर, और एडिटर किसका है, एक न्यूज़पेपर का नाम दे रखा है, तो आप यहाँ कोई भी न्यूज़पेपर का नाम दे सकते हो। द एडिटर, किसका एडिटर, राजस्थान पत्रिका का। तो आप लेटर कहाँ से लिख रहे हो, झुंझुनू से। तो आप कौन से एडिटर को यानी कि दोगे, यानी झुंझुनू के एडिटर को ही लेटर लिखोगे। तो द एडिटर राजस्थान पत्रिका झुंझुनू। तो सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस, राइटिंग डेट और रिसीवर्स एड्रेस, ये आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा क्योंकि सत्रह लेटर्स अब तक अपन कर चुके हैं। उसके बाद देखिए स्टूडेंट्स, उसके बाद आप देखो मैंने जो पहले Letters करवाए थे उसमें डियर सर ऊपर लिखाया था और सब्जेक्ट नीचे लिखाया था। आप उस हिसाब से भी कर सकते हो, वो नया वाला पैटर्न है और ये क्या है, पुराना वाला पैटर्न है। तो पुराने वाले पैटर्न के आधार पे यानी कि अगर आप करना चाहो तो इस पे भी आप कर सकते हो, दोनों आपका सही है। सब्जेक्ट क्या है, about the recklessness of people, लोगों की लापरवाही ड्यूरिंग लॉकडाउन पीरियड, यानी लॉकडाउन पीरियड के दौरान यानी कि क्या लोगों की लापरवाही, उसके ऊपर आप यानी कि ये लेटर लिख रहे हो। उसके बाद डियर सर या मैडम। स्टूडेंट्स आपको दोबारा बता देता हूँ, आप डियर सर ऊपर लिखते हो तो भी सही है और सब्जेक्ट के बाद लिखते हो तो भी सही है। तो इतने में आपको कोई दिक्कत नहीं है शायद। अब देखिए, अब अपन लेटर स्टार्ट करते हैं। लेटर जो कि यानी कि फॉर्मेट में स्टूडेंट्स आपको बता चुका हूँ एडिटर का, उसी फॉर्मेट के आधार पे अपन स्टार्ट कर रहे हैं। तो उस फॉर्मेट को आप ज़रूर पढ़ लेना जो मेरे वीडियो में है। तो शुरुआत जो कि मैं फॉर्मेट पहले आपको बताया था कि through the columns of your prestigious newspaper, कि थ्रू मतलब से, the columns of your prestigious newspaper, कि आपके प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर के कॉलम के माध्यम से आई वुड लाइक, मैं चाहूँगा, टू ड्रा खींचना चाहूँगा, द काइंड अटेंशन मतलब ध्यान को, किसके ध्यान को खींचना चाहूँगा, ऑफ द कंसर्न अथॉरिटी संबंधित अधिकारियों के यानी ध्यान को खींचना चाहूँगा, टुवर्ड्स किसकी तरफ, द अबव मेंशन्ड सब्जेक्ट, जो ऊपर सब्जेक्ट मैंने मेंशन किया है उसकी तरफ। एक बार दोबारा मैं इसका अर्थ बता देता हूँ कि through the columns of your prestigious newspaper, आपके प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर के कॉलम के माध्यम से आई वुड लाइक मैं चाहूँगा, टू ड्रा खींचना, क्या खींचना चाहूँगा, द काइंड अटेंशन मतलब ध्यान, किसके ध्यान को, ऑफ द कंसर्न अथॉरिटीज मतलब इससे संबंधित जो भी अधिकारी है मेरे सब्जेक्ट से संबंधित, उन अधिकारियों का ध्यान मैं खींचना चाहूँगा, किसकी तरफ, अबव मेंशन सब्जेक्ट, कि ऊपर जो मैंने सब्जेक्ट मेंशन किया है उसकी तरफ। ठीक है स्टूडेंट, अब लाइन छोड़िए और जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, दूसरे पैराग्राफ में आप क्या लिखोगे, जिस टॉपिक पर आप यानी कि वीडियो बना रहे हो, जिस टॉपिक पे आप लिख रहे हो उससे संबंधित लाइन लिखोगे। तो अपन Coronavirus से यानी संबंधित लिख रहे हैं, उसमें अपन को आज की वीडियो में हमें क्या बताना है कि लोग जो लापरवाह हो गए हैं इस लॉकडाउन पीरियड के अंदर, तो उसके बारे में अपन को यानी लिखना है। तो अपन किस तरह से लिखेंगे, तो देखिए, इट इज़ नॉट अननोन, ये it is not unknown to even a child, little child, कि यहाँ तक जो छोटे से छोटा जो बच्चा होता है वो भी अननोन नहीं है, वो भी अनजान नहीं है दैट की coronavirus is a fatal cause, कि Coronavirus जो है वो एक घातक कारण है ऑफ डेथ, मृत्यु का। कहने का मतलब यहाँ तक छोटे से जो छोटे बच्चे होते हैं वो भी इस चीज़ से, इस बात से अनजान नहीं है कि कोरोना जो वायरस है वो क्या है, घातक कारण बन सकता है मृत्यु का। And it has caused a pandemic throughout the world, और इसके कारण क्या है, महामारी फैल चुकी है पूरी दुनिया भर के अंदर। मतलब Coronavirus जो है इसके कारण क्या है, ये एक महामारी है और ये फैल चुकी है पूरी दुनिया के अंदर। इस चीज़ से यानी कि कोई भी अनजान नहीं है इस बात से। बट स्टिल शॉकिंगली, लेकिन फिर भी शॉकिंगली हैरानी की बात यह है, मेनी पीपल, बहुत सारी जो लोग हैं, take it for granted. Take it for granted मतलब इसको हल्के में लेते हैं। किस चीज़ को, इस Coronavirus को, कि Coronavirus है वो मृत्यु का घातक कारण यानी कि बन रहा है और ये जो महामारी है पूरी दुनिया के अंदर यानी कि फैल चुकी है। लेकिन फिर भी हैरानी की बात यह है कि बहुत सारे लोग इसे क्या करते हैं, हल्के में लेते हैं। Few careless people think that, अब देखिए कुछ यानी कि असावधानी बरतने वाले लोग सोचते हैं कि it will not affect them, कि ये उनको प्रभावित नहीं करेगा, कि Coronavirus है वो उनको प्रभावित नहीं करेगा। In spite of repeated announcement, in spite मानी के बावजूद, ऑफ रिपीटेड अनाउंसमेंट कि बार बार यानी अनाउंसमेंट रिपीट होने के बावजूद, ऑफ कैसी अनाउंसमेंट रिपीट होने के बावजूद कंप्लीट लॉकडाउन की, दे कम आउट कैजुअली, कि वे लापरवाही से बाहर आते हैं and gather on the road side, और रोड के किनारे खड़े हो जाते हैं, एकत्रित हो जाते हैं। कि बहुत बार यानी कि क्या है, ये अनाउंसमेंट रिपीट करी जा चुकी है कंप्लीट लॉकडाउन की, फिर भी लोग लापरवाही से बाहर आ जाते हैं और रोड के किनारे एकत्रित हो जाते हैं। Market places are crowded since the morning, कि जो मार्केट पैलेसेज है वहाँ भीड़ जमी रहती है सिंस द मॉर्निंग, मॉर्निंग से ही। नन केयर्स, कोई परवाह नहीं करता है, टू मेंटेन टू डिस्टेंस, कि डिस्टेंस मेंटेन रखे, दूरी बनाए रखे, यूज मास्क यानी मास्क का यूज करे, इसकी कोई परवाह नहीं करते हैं, सैनिटाइजर एटसेट्रा, सैनिटाइजर इत्यादि का यानी कि यूज करे, कोई भी इसकी परवाह नहीं करता है। And also to obey instructions, और साथ में यानी कि जो इंस्ट्रक्शन यानी सरकार ने दिए हैं उनकी पालना करे, इसकी भी कोई परवाह नहीं करते हैं। विच लीड्स, जो ले जाती है to a very risky situation, बहुत ही रिस्की हालात की ओर ले जाती है वो, being attacked by COVID-19। और वो क्या है यानी being attacked by COVID-19 की Covid-19 का जो अटैक है उसका आक्रमण है उसकी ओर यानी ये ले जाती है। मतलब क्या है, जब हम इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे तो ये हमें किसकी ओर ले जाता है, यानी कि बीइंग अटैक्ड ऑफ Covid-19 मतलब इससे यानी Covid-19 का हमारे ऊपर अटैक हो जाता है। नॉट जस्ट फॉर देम, न केवल उनके लिए, but also for the people, लेकिन उन लोगों के लिए नियर देम, जो कि यानी कि उनके आसपास जो लोग हैं उनके लिए भी ये रिस्की है। कहने का मतलब ये जो हालात है ये उनके लिए तो रिस्की है ही है जो इन चीज़ का ध्यान नहीं रखते हैं, बल्कि उन लोगों के लिए भी रिस्की है जो उनके आसपास है, उनके नज़दीक जो लोग रहते हैं। अब आगे we have complaint many times, हमने बहुत बार शिकायत की है टू द कंसर्न यानी कि अथॉरिटीज़ लिख देना स्टूडेंट्स, यहाँ लिखा नहीं गया, but no action has been taken yet, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया। कि हमने कई बार यानी संबंधित अधिकारी को शिकायत की इसकी, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया गया। अब आप लाइन छोड़ करके लास्ट में क्या लिखोगे कि now it is high time, कि ये उच्च समय है फॉर हायर अथॉरिटीज, जो उच्च जो अधिकारी है उनके लिए, to take a very strict action, कि वो बड़ा स्ट्रिक्ट एक्शन ले, अदरवाइज वरना सिचुएशन विल बी अनकंट्रोलेबल, कि जो हालात है वो अनकंट्रोलेबल हो जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आगे आप क्या लिखोगे, वही अपनी यानी फिक्स लाइन कि वी सेल बी ओब्लाइज्ड या we shall be highly obliged, हम आपके बहुत आभारी रहेंगे इफ़ योर एडिटोरियल पेज, अगर आपका एडिटोरियल पेज है, आपका यानी संपादकीय जो पेज है वो हाईलाइट्स करता है द मैटर को, ये जो हमारा जो मैटर है इस मैटर को हाईलाइट करता है टू रिलीव अस, हमें राहत देने के लिए फ्रॉम सच ए प्रॉब्लम, इस तरह की प्रॉब्लम से। उसके बाद स्टूडेंट्स आप थैंकिंग यू लिखोगे और योर्स फेथफुली और अपना नाम लिख दोगे साजिद अली, जो भी लेटर लिख रहा है उसका नेम। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट्स आपको ये लेटर समझ आ गया होगा। थोड़ा मोटे रूप में दोबारा अपन चर्चा कर लेते हैं, मेन जो लाइंस है उनका हिंदी अर्थ पढ़ लेते हैं। आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए कि इस चीज़ से कोई अनजान नहीं है, यहाँ तक छोटा बच्चा भी, कि Coronavirus है वो क्या है, इज ए फैटल काज, यानी कि घातक यानी कि कारण बन सकता है मृत्यु का। और ये पेंडेमिक पूरी दुनिया में फैल चुकी है, लेकिन फिर भी शॉकिंगली यह है, हैरानी की बात यह है, लोग टेक इट फॉर ग्रांटेड, इसे हल्के में लेते हैं। कुछ केयरलेस लोग हैं वो सोचते हैं कि ये उन्हें अफेक्ट नहीं करेगी।
बहुत बार यानी कि अनाउंसमेंट रिपीट कराने के बावजूद कंप्लीट लॉकडाउन की लोग लापरवाही से बाहर आ जाते हैं, रोड साइड के किनारे खड़े हो जाते हैं, एकत्रित हो जाते हैं। मार्केट पैलेस है, वहाँ पर भी भीड़ जमी रहती है मॉर्निंग से, कोई भी केयर नहीं करता है maintain to distance, distance maintain करने की, मास्क पहनने की, सैनिटाइज़र इत्यादि की। जो कि यह हालत है वो किसकी ओर ले जाती है, हमें वेरी रिस्की सिचुएशन की ओर ले जाती है। और वह रिस्की सिचुएशन क्या है, हमें खतरा रहता है बीइंग अटैक्ड बाई Covid-19 का। यह खतरा न केवल हमें रहता है बल्कि for the people near them, उनके नज़दीक जो लोग रहते हैं उनके लिए भी ये खतरा रहता है। तो हमने ये बहुत बार शिकायत की, many times to the concerned authorities कर देना स्टूडेंट्स यहाँ, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया गया। और ये उच्च अधिकारियों के लिए अब हाई टाइम है कि वो स्ट्रिक्ट एक्शन ले, वरना स्थिति है वो अनकंट्रोलेबल हो जाएगी। और हम आपके आभारी रहेंगे अगर आपका एडिटोरियल पेज है वो हमारी समस्या को हाईलाइट करता है और हमारी इस समस्या से हमें राहत दिलाता है। बाद में क्या लिख दोगे, थैंकिंग यू योर्स फेथफुली। तो इस तरह से लिखना है स्टूडेंट्स। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.